Hello students, ncert science class 10 की इस video में आपका स्वागत है। यह video रिलेटेड है 10th class science के चैप्टर 3 धातु एवं अधातु यानी metals and nonmetals से। इस video में हम metals and nonmetals से related selected and important MCQ देखेंगे। इस video में दिए गए मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस आपकी प्रिपरेशन के लिए काफी हेल्पफुल होगी। तो आइए इस video को हम शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन, आघातवर्धता वह गुण है जिससे, ऑप्शन दिया हुआ है धातु से तार खींचा जा सकता है, धातु को पीटकर चादर बनाया जा सकता है, या धातुएं चमकीली होती हैं, या धातुएं ध्वानिक होती हैं। तो देखिए, आघातवर्धता धातु का एक ऐसा गुण है जिस गुण के कारण धातु को पीटकर चादर बनाया जा सकता है, यानी धातु को पीटकर पतले चादर बनाया जा सकता है। इसी गुण को धातुओं की आघातवर्धता कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, तन्यता वह गुण है जिससे, ऑप्शन है धातु से तार खींचा जा सकता है, धातु को पीटकर चादर बनाया जा सकता है, धातुएं चमकीली होती हैं, या धातुएं ध्वानिक होती हैं। तो देखिए, तन्यता जो है, तन्यता धातु का एक ऐसा गुण है जिस गुण के कारण धातु से तार खींचा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी धातु की तन्यता सबसे अधिक होती है? ऑप्शन हमारे पास है चांदी, सोना, एल्यूमिनियम और कॉपर। तो देखिए, धातुओं की एक ऐसी गुण है जिस गुण के कारण धातुओं को पतले तार में खींचा जा सकता है। इसी गुण को धातु की तन्यता कहा जाता है। वैसे तो सभी धातुओं में ये गुण पाई जाती हैं, लेकिन इस क्वेश्चन में हमें एक ऐसा धातु का नाम चुनना है जिसकी तन्यता सबसे अधिक होती है। तो इसका सही जवाब होगा सोना। सोने की तन्यता सभी धातुओं से अधिक होती है। इसकी तन्यता कितनी अधिक होती है, इसी बात से अंदाजा लगाया जा सकता है कि 1 ग्राम सोने से 2 किलोमीटर लंबे तार खींचा जा सकता है। निम्न में से कौन सी धातु की आघातवर्धता सबसे अधिक होती है? ऑप्शन हमारे पास है लोहा, चांदी, सोना और जिंक। देखिए, आघातवर्धता धातु का एक ऐसा गुण है जिस गुण के कारण धातु को पीटकर पतले चादरों में परिवर्तित किया जा सकता है। तो इस क्वेश्चन में हमें एक ऐसे धातु का नाम बताना है जिसकी आघातवर्धता दूसरे धातुओं की तुलना में अधिक होती है। तो इसका सही जवाब होगा सोना।
धातुओं का वह गुण जिससे कठोर सतह से टकराने पर आवाज उत्पन्न होती है। ऑप्शन दिया हुआ है कठोरता, चालकता, ध्वनिक और तन्यता। जब कभी भी कोई धातु किसी कठोर सतह से टकराती है तो एक विशेष प्रकार की ध्वनि उत्पन्न होती है। इस गुण के कारण धातु को क्या कहा जाता है? इसका सही जवाब होगा कि धातुएं ध्वनिक होती हैं। जब कभी भी कोई धातु किसी कठोर सतह से टकराती है तो एक विशेष प्रकार की आवाज उत्पन्न होती है और इसी गुण के कारण धातुओं को ध्वनिक कहा जाता है। निम्न में से कौन सी धातु कमरे के तापमान पर द्रव अवस्था में रहती है? ऑप्शन है सीजियम, पोटेशियम, मरकरी और गैलियम। सामान्य रूप से धातुएं कमरे के तापमान पर ठोस अवस्था में पाई जाती हैं, लेकिन इस क्वेश्चन में हमें एक ऐसी धातु का नाम चुनना है जो कि कमरे के तापमान पर द्रव अवस्था में होती है। तो इसका सही जवाब होगा मरकरी यानी पारा। पारा एक ऐसा धातु है जो कमरे के तापमान पर द्रव अवस्था में मौजूद होता है। निम्न में से कौन सी अधातु में धातु जैसी चमक होती है? ऑप्शन हमारे पास है ग्रेफाइट, आयोडीन, ब्रोमीन और क्लोरीन। हम क्या पढ़े हैं कि धातुओं में एक विशेष प्रकार की चमक होती है, जबकि अधातु में ऐसी चमक नहीं होती है। लेकिन इस क्वेश्चन में हमें एक ऐसा अधातु का नाम बताना है जो अधातु होते हुए भी धातु जैसी चमक रखती है। तो इसका सही जवाब होगा आयोडीन। आयोडीन जो है वह एक अधातु है और अधातु होने के बावजूद भी इसमें धातु जैसी चमक होती है। निम्न में से कौन सी अधातु विद्युत का सुचालक है? ऑप्शन हमारे पास है ब्रोमीन, आयोडीन, ग्रेफाइट या इनमें से कोई नहीं। हम क्या जानते हैं कि धातुएं विद्युत की सुचालक होती हैं और अधातुएं विद्युत की कुचालक होती हैं, लेकिन इस क्वेश्चन में हमें एक ऐसा अधातु का नाम चुनना है जो अधातु होने के बावजूद भी विद्युत का सुचालक है। तो इसका सही जवाब होगा ग्रेफाइट। ग्रेफाइट कार्बन का एक अपरूप है, यानी ये जो है ये एक अधातु है, लेकिन अधातु होने के बावजूद भी यह विद्युत का सुचालक है।
मुलायम धातु जिन्हें चाकू से काटा जा सकता है, लिथियम, सोडियम, पोटेशियम या उपर्युक्त सभी। हम क्या जानते हैं कि धातुएं कठोर होती हैं, लेकिन इस क्वेश्चन में हमें ऐसा धातु का नाम बताना है जो मुलायम होती है, यानी जिससे आसानी से चाकू से काटा जा सकता है, यानी वह मोम की तरह होती है। तो इसका सही जवाब होगा उपर्युक्त सभी, क्योंकि लिथियम, सोडियम और पोटेशियम तीनों ऐसी धातुएं हैं जो मोम की तरह मुलायम होती हैं, जिसके कारण इन सभी धातुओं को आसानी से चाकू से काटा जा सकता है। निम्न गलनांक वाली धातु जिन्हें हथेली पर रखने से पिघलने लगता है। ऑप्शन है गैलियम, सीजियम, उपर्युक्त दोनों या इनमें से कोई नहीं। हम क्या जानते हैं कि धातुएं कठोर होती हैं और इसकी गलनांक उच्च होती है, लेकिन हमें ऐसा धातु का नाम बताना है जिसकी गलनांक इतना कम होता है कि उससे अगर हम हथेली पर रखें तो ये पिघलने लगता है। तो इसका सही जवाब होगा उपर्युक्त दोनों, यानी गैलियम और सीजियम दो ऐसी धातुएं हैं जिसकी गलनांक बहुत ही कम होती है। इसकी गलनांक इतनी कम होती है कि अगर इन सभी धातुओं को हथेली पर रखा जाए तो हथेली के तापमान को ऑब्जर्व करके यह पिघलने लगता है। निम्न में से सबसे कठोर प्राकृतिक पदार्थ है लोहा, हीरा, ग्रेफाइट या प्लेटिनम। इस क्वेश्चन में हमें दुनिया का सबसे कठोर प्राकृतिक पदार्थ का नाम चुनना है। तो इसका सही जवाब होगा हीरा। हीरा जो है वह कार्बन का एक अपरूप है जो कि दुनिया का सबसे कठोर प्राकृतिक पदार्थ है। ये लोहे से भी ज्यादा कठोर है। जल के साथ अभिक्रिया करके धातुएं कौन सी गैस मुक्त करती है? ऑप्शन दिया हुआ है ऑक्सीजन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन या कार्बन डाइऑक्साइड। तो इसका सही जवाब होगा हाइड्रोजन। जब कभी भी धातुएं जल के साथ अभिक्रिया करती हैं तो हाइड्रोजन गैस मुक्त होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन भी कुछ उसी तरह का है। अम्ल के साथ अभिक्रिया करके धातुएं कौन सी गैस मुक्त करती हैं? ऑप्शन हमारे पास हैं हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड या इनमें से कोई नहीं। तो हम जानते हैं कि अम्ल में हाइड्रोजन मौजूद होता है और जब ये अम्ल धातु के साथ अभिक्रिया करती हैं तो ये हाइड्रोजन गैस मुक्त करती हैं। यानी इस क्वेश्चन का सही जवाब होगा कि अम्ल के साथ जब धातुएं अभिक्रिया करती हैं तो हाइड्रोजन गैस मुक्त होता है।
एक्वा रेजिया में सांद्र हाइड्रोक्लोरिक अम्ल एवं सांद्र नाइट्रिक अम्ल किस अनुपात में मिले होते हैं? देखिए एक्वा रेजिया जो है वह एक लिक्विड है और ये सांद्र हाइड्रोक्लोरिक अम्ल और सांद्र नाइट्रिक अम्ल का ताजा मिश्रण होता है और ये एक ऐसा द्रव है जो गोल्ड या प्लेटिनम को गला सकता है। तो इस क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है कि ये एक्वा रेजिया जो है इसमें सांद्र हाइड्रोक्लोरिक अम्ल और सांद्र नाइट्रिक अम्ल किस अनुपात में मिले होते हैं। ऑप्शन दिया गया है एक अनुपात तीन, तीन अनुपात एक, एक अनुपात दो या दो अनुपात एक। तो इसका सही जवाब होगा तीन अनुपात एक, यानी एक्वा रेजिया में तीन भाग सांद्र हाइड्रोक्लोरिक अम्ल होता है और एक भाग सांद्र नाइट्रिक अम्ल होता है। निम्न में से कौन सी धातु सबसे कम अभिक्रियाशील है? ऑप्शन है पोटेशियम, सिल्वर, सोडियम या गोल्ड। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब होगा गोल्ड यानी सोना। सोना एक ऐसा धातु है जिसकी अभिक्रियाशीलता बहुत ही कम होती है, यानी सोने का किसी दूसरे पदार्थ के साथ अभिक्रिया करने की जो टेंडेंसी होती है वह बहुत ही कम होती है। यही कारण है कि प्रकृति में सोना शुद्ध रूप में पाया जा सकता है। आयनिक यौगिक का उदाहरण है CH4, CO2, NaCl या NH3। तो इसका सही जवाब होगा NaCl। NaCl जो है वह सोडियम क्लोराइड का रासायनिक सूत्र है। इसमें क्या होता है कि इसमें सोडियम आयन और क्लोरीन आयन आपस में मजबूती से जुड़े हुए रहते हैं और इस प्रकार आयनिक बंधन बनाते हैं। यानी इन सभी ऑप्शंस में से NaCl जो है वह एक आयनिक यौगिक है। एक ग्राम सोने से कितनी लंबी तार खींची जा सकती है? ऑप्शन है एक किलोमीटर, दो किलोमीटर, तीन किलोमीटर या चार किलोमीटर। तो देखिए सोना जो है वह एक ऐसा धातु है जिसकी तन्यता सभी धातुओं की तुलना में अधिक होती है, यानी सोने से बहुत ही लंबी तार खींची जा सकती है। तो इस क्वेश्चन में हमें बताना है कि एक ग्राम सोने से अधिकतम कितनी लंबी तार खींची जा सकती है। तो इसका सही जवाब होगा दो किलोमीटर, यानी सोने की जो तन्यता है वह इतनी अधिक है कि एक ग्राम सोने से दो किलोमीटर लंबे तार खींचे जा सकते हैं।
निम्न में से किस धातु पर वायु का प्रभाव नहीं पड़ता है? ऑप्शन है सोना, सोडियम, लोहा या तांबा। तो इसका सही जवाब होगा सोना। सोना सबसे कम अभिक्रियाशील धातु है, यानी इसकी अभिक्रियाशीलता सभी धातुओं की तुलना में कम होती है, जिसके कारण सोना किसी भी अन्य पदार्थ के साथ यौगिक बनाने की टेंडेंसी बहुत ही कम रखता है। यही कारण है कि सोना पर वायु का प्रभाव नहीं पड़ता है। सबसे अधिक सक्रिय धातु है पोटेशियम, सोडियम, सिल्वर या तांबा। इसका सही जवाब होगा पोटेशियम। पोटेशियम की अभिक्रियाशीलता सबसे अधिक होती है, इसी कारण से पोटेशियम जो है सभी धातुओं की तुलना में अधिक सक्रिय माना जाता है। विद्युत बल्ब का तंतु किस धातु का बना होता है? ऑप्शन है सोने का, टंगस्टन का, टीन का या प्लेटिनम का। तो इलेक्ट्रिक बल्ब का जो फिलामेंट होता है ये टंगस्टन का बना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीतल क्या है? एक धातु, एक अधातु, एक मिश्र धातु या एक उपधातु। तो पीतल जो है वह एक मिश्र धातु है। वास्तव में पीतल तांबा और जस्ता का एक मिश्र धातु है। साधारण नमक का रासायनिक सूत्र है NaCl, MgCl2, CaCl2 या इनमें से कोई नहीं। तो साधारण नमक का रासायनिक सूत्र होता है NaCl, जबकि MgCl2 जो है वह मैग्नीशियम क्लोराइड का रासायनिक सूत्र है और CaCl2 calcium chloride का रासायनिक सूत्र है। कौन सी धातु विद्युत का सर्वोत्तम सुचालक है? ऑप्शन हमारे पास है Cu, Ag, Al या Fe। तो सबसे अधिक चालकता वाली धातु है चांदी यानी Ag। यह बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। आभूषण बनाते समय शुद्ध सोने में कुछ मात्रा में तांबा या चांदी मिलाया जाता है ताकि ज्यादा लाभ कमाया जा सके, आभूषण में कठोरता आए, आभूषण में चमक बढ़े या आभूषण को संक्षारण से बचाया जा सके। तो देखिए, जब कभी भी सोने से आभूषण बनाया जाता है तो इसमें शुद्ध सोने का प्रयोग नहीं किया जाता है। शुद्ध सोने में कुछ मात्रा में तांबा या चांदी मिलाया जाता है। इसका क्या कारण है? इसका कारण यह है कि आभूषण में कठोरता आए, क्योंकि शुद्ध सोना जो है वह काफी मुलायम होता है और अगर शुद्ध सोने में आभूषण बनाया जाए तो ये आभूषण बहुत ही आसानी से मुड़ सकते हैं। इसीलिए आभूषण बनाते समय शुद्ध सोने में थोड़ी मात्रा में तांबा या चांदी मिलाया जाता है ताकि आभूषण में कठोरता आए और ये टिकाऊ हो। निम्न में से कौन सा कथन आयनिक यौगिकों के संबंध में सही है? आयनों के बीच मजबूत आकर्षण बल, उच्च गलनांक एवं क्वथनांक, जलीय विलयन की अवस्था में विद्युत का सुचालक या उपर्युक्त सभी। तो ये पहला कथन देखते हैं। पहला कथन है कि आयनों के बीच मजबूत आकर्षण बल। तो आयनिक यौगिक में क्या होता है कि आयंस जो है वह मजबूती से आकर्षण बल के साथ जुड़े हुए रहते हैं, इसीलिए पहला कथन जो है वह सही है। दूसरा कथन है उच्च गलनांक एवं क्वथनांक। चूंकि मजबूत आकर्षण बल के कारण ऐसे यौगिकों का गलनांक और क्वथनांक उच्च होती है। इसी प्रकार दूसरा कथन जो है वह भी सही है। तीसरा कथन है कि जलीय विलयन की अवस्था में विद्युत का सुचालक। तो आयनिक यौगिक जो है वह आयंस के रूप में होते हैं और इसमें आयंस मजबूती से बंधे हुए रहते हैं, लेकिन जब ऐसे यौगिकों को जल में घोल दिया जाता है तो आयंस जो है वह मुक्त हो जाते हैं और जिसके कारण आयंस जलीय विलयन में आसानी से गति कर सकते हैं। इसी कारण से आयनिक यौगिकों का जलीय विलयन विद्युत का सुचालक होता है। यानी पहला कथन, दूसरा कथन और तीसरा कथन, तीनों कथन सही है। इसीलिए इस क्वेश्चन का सही जवाब होगा उपर्युक्त सभी। अयस्कों में उपस्थित मिट्टी, रेत आदि जैसी अशुद्धियों को क्या कहा जाता है? धातु के निष्कर्षण से पहले अयस्क में मौजूद विभिन्न प्रकार की अशुद्धियां जैसे मिट्टी, रेत, पत्थर के टुकड़े इत्यादि को हटाना आवश्यक है। तो इस प्रकार की अशुद्धि को क्या कहा जाता है? ऑप्शन दिया गया है खनिज, धातुमल, गैंग या निस्तापन। तो इस प्रकार की अशुद्धियों को गैंग के नाम से जाना जाता है।
किसी अयस्क को ऑक्सीजन की उपस्थिति में उच्च ताप पर गर्म करने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? ऑप्शन हमारे पास हैं भर्जन, निस्तापन, अपघटन या समृद्धिकरण। तो जब किसी अयस्क को ऑक्सीजन की उपस्थिति में उच्च तापमान पर गर्म किया जाता है तो इस प्रक्रिया को भर्जन कहा जाता है। इंग्लिश में इसे हम रोस्टिंग कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी अयस्क को ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में उच्च ताप पर गर्म करने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? देखिए, पिछले क्वेश्चन में हमने देखा कि किसी अयस्क को ऑक्सीजन की उपस्थिति में गर्म करने पर क्या कहा जाता है, लेकिन इस क्वेश्चन में हमें बताना है कि किसी अयस्क को ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में उच्च तापमान पर गर्म करने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है। ऑप्शन है भर्जन, निस्तापन, अपघटन या समृद्धिकरण। तो इसका सही जवाब होगा निस्तापन। यानी निस्तापन एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें किसी अयस्क को ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में उच्च तापमान पर गर्म किया जाता है। यशद लेपन गैल्वेनाइजेशन की प्रक्रिया में लोहे की सतह पर कौन सी धातु की परत चढ़ाई जाती है? ऑप्शन है कॉपर, सिल्वर, एल्यूमिनियम या जस्ता। देखिए, लोहे को जंग से बचाने के लिए उसके ऊपर जस्ते की एक पतली परत चढ़ाई जाती है। इसी प्रक्रिया को यशद लेपन यानी गैल्वेनाइजेशन कहा जाता है। सोने का शुद्धतम रूप है 24 कैरेट, 22 कैरेट, 20 कैरेट या 18 कैरेट। कैरेट जो है वह सोने की शुद्धता की मापन का एक इकाई है और शुद्ध सोने को 24 कैरेट से व्यक्त किया जाता है। यानी सोने का शुद्धतम रूप जो है वह है 24 कैरेट। सिनाबार किस धातु का अयस्क है? एल्यूमिनियम, जिंक, पारद या कॉपर। तो सिनाबार जो है ये पारद का एक अयस्क है, यानी पारा का एक अयस्क है और सिनाबार का रासायनिक सूत्र होता है एच जी एस। तो स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपके लिए काफी हेल्पफुल होगी और इस वीडियो से आपने काफी कुछ सीखा होगा। ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और अगर अभी तक आप हमारे YouTube channel science platform को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नए videos की अपडेट्स पाने के लिए इसको सब्सक्राइब जरूर कर लें, साथ में नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके ऑल पर सिलेक्ट कर लें। और आप इस वीडियो को अगर अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो लाइक जरूर कर दें, क्योंकि आपकी लाइक से ही हमें इंस्पायरेशन मिलती है आपके लिए नए नए videos बनाने की। स्टूडेंट्स, तब तक के लिए बाय।